हाई मैं हूँ शोमाली और आज मैं आप लोगों को इस एपिसोड में एक ऐसी मिश्टन के बाड़े में बताने जाड़ी हूँ जो कि ये हाट के लिए बहुत ही असरदार है ये अधुत मिश्टन हाट को हेल्दी और क्लीन रखता है और यह तक के वाइपस और एंज्योप्रस्टिकों ही रोख सकता है तो आए देखते हैं ये मैजिकल पॉषिन को कैसे बनाते हैं तो इस पॉषिन को बनने के लिए हमें जो चाहिए होगा वह है गार्लिक का जूस और लसुन का जूस मैं आपको बता रही हूँ ये लसुन का जूस आपको कैसे निकलना है पहले लसुन को अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए और उसको छील का निकल लीजिए उसके बाद ए आधा काप जींजर जूस यह अद्रक का जूस है वो भी आप बिल्कुल इसी तरह से आपको निकलना है आधा काप लेमन जूस और निमुका जूस और यह है एपल सीडर विनिगर यह बहुत ही इंपोर्टेंट है इस पोशन के लिए तो यह आपको कोई भी ग्रॉसरी स्टोर म मिल जाएगा यह भी हमको लेना है आधा काप और यह है हनी और शहित तो यह भी हमको आधा काप लेना है लेकिन यह हम बिल्कुल बाद में यूस करेंगे तो पहले हमें क्या करना है पहले एक पैन लेना है हमें जिसमें हम इसको उगा लेंगे तो इसके इसमें हमें सारा जो इंग्रिडियन्स से वो एक-एक कड़के डाल देना है इसी तरह से यह सारा मैंने डाल लिया अभी हमें आधा कप के हिसाब से यह जो आपल सिदर भिनिगर है यह हमको एड करना है यह मैंने इसको एड कर दिया इसके बाद इसको अच्छी तरह से थोड़ा मिक्स करना है और यह मिक्स करने के बाद हमें धीमी आज में इसको वान थर्ड होने तक उगलना है इस मिश्रन को अब ऐसे धीमी आज में उबलत रहे जब तक यह वान थर्ड ना बन जाए लगातार 45 मिनिट तक इसको धीमी आज में उबलने के बाद इसका कॉंसिस्टेंसी ऐसे आया है और यह अभी टोटल वान थर्ड मिजर में भी आ गया है तो अभी मैं यह गैस को आफ करूंगी और इसको ठंड होने के लिए रख दूंगी इसे ठंड करने के लिए आप कोई ठंडे पनी के बर्तन के उपर भी रख सकते है ऐसे अभी इसे अच्क होने के बाद क्या करना है हमें half cup के हिसाब से हानी इसमें एड़ करना है और फिर एक चमस से इसको अच्छी तरह से इस मिश्टन के साथ मिला देना है ये जो मिश्टन है ये अभी अच्छी तरह से बन के तयार हो गया है और इसका जो कलर है वो लगवक ऐसे ही आएगा अब ही हमें क्या करना है एक काच के गिलास में इसको हम ऐसे निकाल लेंगे और इसको हर रोज सुभा ब्रेकफस्ट के पहले या कुछ भी खाने से पहले एक टेबल स्पून करके हम पिएंगे और इसको अगर आप चाहे तो एक बॉटल में भी आप स्टोड कर सकते हैं यह जो पूशन है यह आप ऐसे प्रेशन यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर किसी को अल्रेडी हार प्रोब्लम है तो डॉक्टर से सलाव राना ना आप अगर आपको यह एपिसोड पसंद आया तो फिर सब्स्राइब कीजिए मेरी चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर कोई भी सवाल हो तो फिर कॉमट कीजिए लेकिन अगर कीजिए तो डोगर कीजिए पसंद पस्टाइब कीजिए पस्टाइब कीजिए